नमस्कार साथियों, सेल्फ knowledge चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक ऑल इंडिया फेयर प्राइस of डीलर फेडरेशन Uttar Pradesh की इकाई है ये, जिसका मुख्यालय प्रदेश कार्यालय सीतापुर में स्थित है। इन लोगों ने इसके जो राजेश तिवारी जी प्रदेश अध्यक्ष हैं, जयदेव सिंह यादव कार्यकारी अध्यक्ष, अशोक सिंह प्रदेश महासचिव। थोड़ा सा मैं आपको पास से भी एक बार दिखा दूँ, देखिए, ठीक है, ये है। ये मैं आपको भी सुनाता हूँ क्रमबद्ध, इसके हर पॉइंट्स को मैं आपको भी पढ़ के सुनाता हूँ उस पर स्क्रीन पर। <clears throat> इन लोगों ने मांग की है सरकार से, कुछ समस्याओं को लेकर रखी हैं, जो कि अभी आप देख रहे हो घटतौली की एक उसमें बड़ी समस्या है। तो इन सारी समस्याओं को लेकर सरकार से कुछ मांगें की हैं इन लोगों ने। उन मांगों में क्या क्या इन्होंने लिखित किया है, क्या क्या मांग की है, वो सारी चीज़ें मैं आपको क्रमबद्ध दिखा रहा हूँ। इस समय आप देख रहे हैं कोटेदार बहुत परेशान है घटतौली से। उसी विषय पर और भी कई सारे समस्याएं हैं जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए हम चलते हैं स्क्रीन पर। उससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए चलते हैं। साथियों देखिए, मैं एक जो भी उन्होंने बिंदु रखे हैं अपने सरकार के सामने कोटेदारों ने, मैं उन पर आपको एक एक पॉइंट बता रहा हूँ। पहला जो पॉइंट है, जिन कोटेदारों को कोरोना वायरस हुआ हो और सभी कोटेदारों की जांच कराकर संक्रमित होने पर उनके इलाज की समुचित व्यवस्था कराई जाए एवं मृत्यु होने पर 50 लाख की आर्थिक सहायता उनके परिवार को दी जाए। ये मैंने कल भी वीडियो डाला था कि सरकार इस पर विचार कर रही है। सरकार ने इसके लिए एक आगे अपना एक निवेदन भेजा है ऊपर कर्मचारियों को कि ये चीज़ होनी चाहिए। ये वास्तव में सत्य है, कोटेदार बहुत मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा संक्रमण के खतरे में रहते हैं, तो अच्छी चीज़ है ये। आगे बढ़ते हैं हम दूसरे पॉइंट पर। कोटेदारों को जो इस समय चल रहा है महामारी से बचाव हेतु सेफ्टी किट, सैनिटाइजर, साबुन आदि की व्यवस्था दी जाए। कोटेदारों को कोई सेफ्टी किट, चाहे चाहे सैनिटाइजर हो चाहे मास्क हो, कुछ भी सरकार की तरफ से व्यवस्था नहीं की गई है। तो ये भी उन्होंने मांग की है हमारे कोटेदार संगठन ने कि ये सब चीज़ें भी हमको दी जाएं। तीसरा, फर्जी शिकायतों पर कोटेदारों पर कार्रवाई न की जाए, क्योंकि चुनावी वर्ष होने के कारण छुटभैया नेता तथा प्रधान पद के प्रत्याशी द्वारा फर्जी ढंग से कराई जा रही शिकायत पर कोटेदारों को अपना पक्ष रखने का मौका दिया जाए। शिकायत सही पाए जाने पर कार्रवाई की जाए, अन्यथा शिकायतकर्ता पर कार्रवाई। बिल्कुल सही बात है और बहुत अच्छा पॉइंट है ये। बहुत ज़्यादा शिकायतें बढ़ी हैं क्यों चूँकि प्रधानी का चुनाव सर पे है तो हर आदमी अपना अपना क्रेडिट लेना चाहता है। तो ऐसे समय पर कोटेदार के पक्ष को भी ध्यान में रखना चाहिए सरकार को और उनकी बात भी सुननी चाहिए। चौथा जो पॉइंट है वो ठेकेदारों द्वारा डोर स्टेप डिलीवरी के बावजूद भी नहीं दिया जा रहा है, कट्टी का वजन भी नहीं मिल रहा है, शासनादेश के अनुसार निकासी नहीं मिल रही है। जहां पर डोर स्टेप डिलीवरी नहीं है वहां पर गोदाम पर घटतौली बढ़ी है।
तो ये जो प्रमुख समस्या है आज की डेट की, ये समस्या जो है सबसे प्रमुख समस्या है कि घटतौली। सबसे ज़्यादा कोटेदार अगर परेशान है, सबसे ज़्यादा अगर कोटेदारों के आंदोलन हो रहे हैं, तो जिनका मुख्य बिंदु है वो यही है घटतौली। तो इस पर तो सरकार को जो अगर पूरा कारण ढूंढा जाए, जो इनका देने का जो ज्ञापन दिया है संगठन ने, उसका मुख्य बिंदु यही पॉइंट है। तो इस पर सरकार को ज़रूर निश्चित तौर पर ध्यान देना ही पड़ेगा। ई पॉस मशीन में वितरण करते समय नेटवर्क की समस्या, ये सर्वर की समस्या थी, जो अभी आपने देखा, जो हमारा पंद्रह तारीख को वितरण हुआ, इसमें सर्वर की बहुत बड़ी समस्या रही, क्योंकि सारी मशीनें एकदम खोली जाती थी इकट्ठी, तो उससे सर्वर में लोड हो जाता था और मशीनों में बड़ी समस्या आती थी, और इससे जो है जनता भड़कती है और कोटेदारों से उल्टा सीधा कहती है। ये एक मुख्य समस्या है। छठा है ई पॉस मशीन में वितरण बंद करके अन्य विकल्पों के माध्यम, मतलब कोटेदारों का ये कहना है कि इससे संक्रमण का खतरा है। तो हालाँकि सरकार का ये सोचना है, सरकार का अपना हिसाब है, सरकार की नज़र में इससे भ्रष्टाचार पे लगाम कसती है, इसलिए सरकार करती है, लेकिन कोटेदारों का मानना है कि इससे संक्रमण बढ़ता है। सातवां पॉइंट की अगर बात करी जाए तो प्रदेश में कोटेदार पैसा जमा करने व निकासी लेने जाते समय पुलिस उत्पीड़न का शिकार हो रहे हैं, जिससे कई हाथ टूट गए हैं तथा उनके कई के हाथ पैर टूट गए हैं तथा उनके साधनों को चालान जब्त किया गया, इसको रोका जाए। ये शिकायत ठीक है, लेकिन जहाँ तक मैं जानता हूँ कि कोटेदारों को ज़्यादातर नहीं रोका जा रहा है। उनके पास अगर कोटा कार्ड है तो उनको कम ही रोका जा रहा है। कुछ लोग अगर जानबूझ के पुलिस वाले रोकते होंगे वो अलग बात है, लेकिन ऐसा मेरी नज़र में हमारे ज़िले में तो ऐसा मामला सामने नहीं आया है। हमारे यहाँ तो एक कोटेदार को रोकने पर जो एसआई थे उनको सस्पेंड कर दिया, एसपी वो कप्तान जो हैं हमारे यहाँ एसपी हैं जो, उन्होंने सस्पेंड कर दिया था दरोगा को कोटेदार को रोकने की वजह से। तो ठीक है, इसके कुछ पास बनाए तो अच्छा है, लेकिन बिना पास के भी कोटेदार अगर ये बताएँ कि वो कोटेदार हैं तो नहीं रोकती है पुलिस। आठवां और अंतिम पॉइंट जो है, कोटेदारों की दुकान पर वितरण हेतु पर्यवेक्षक अधिकारी लगाए गए हैं, जिनकी उपस्थिति में वितरण करने के पश्चात भी जांच करके उत्पीड़ित किया जा रहा है। जैसे एफआईआर, निलंबन, जुर्माना लगाया जा रहा है, जबकि पर्यवेक्षण अधिकारी पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। ये बताया कि पर्यवेक्षण अधिकारी जब आ रहे हैं और चेक कर रहे हैं, उसके बाद में जो एफआईआर और निलंबन की कार्यवाही को गलत ठहरा रहा है जो संगठन, और किसी हद तक बात भी ठीक है कि जब आपने इतने अधिकारी लगाए हुए हैं तो उसके बाद भी आप अलग से ये उत्पीड़न जो एफआईआर या निलंबन का जो है, इस पर थोड़ा विचार करना चाहिए सरकार को। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो आठों पॉइंट हैं ये कोटेदारों के समर्थन में हैं और सरकार के सामने रखे हैं।
और इनमें जो मुख्य पॉइंट मैंने चौथा बताया था वो सबसे ज़्यादा मुख्य है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपको सूचना मिली है आपको पसंद आई होगी। और और भी इस संबंध में हुई है, हमारे फर्रुखाबाद में भी कुछ हुआ है, उसके बारे में पता करूँगा और मैं आपको बताऊँगा जल्द ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर सब्सक्राइब अब तक नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं अनुपम दीक्षित, बहुत बहुत धन्यवाद।